सीएम को काटा मच्छर ने और सजा मिली इंजीनियर को। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज की नींद में खलल का खामियाजा इंजीनियर को भुगतना पड़ रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं MPतक, मैं हूं आकांक्षा ठाकुर। दरअसल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सीधी बस हादसे में मृतकों के परिजनों से मिलने और वहां के हालात जानने पहुंचे थे और दिन भर के दौरे के बाद जब सीएम शिवराज सर्किट हाउस आराम करने के लिए पहुंचे तो मच्छरों ने सीएम की नींद उड़ा दी। बताया जा रहा है कि रात भर मच्छर सीएम शिवराज को काटते रहे और इस वजह से उन्हें नींद नहीं आई। यहां तक कि सर्किट हाउस में मच्छरदानी भी नहीं थी। फिर क्या था, आधी रात को ही सीएम शिवराज सिंह चौहान ने अधिकारियों की क्लास लगाई और फिर रात के ढाई बजे सर्किट हाउस में मच्छर मारने की दवा छिड़की गई। इतना ही नहीं, इस मच्छर कांड के बाद सर्किट हाउस के प्रभारी इंजीनियर बाबूलाल गुप्ता को सस्पेंड भी करने का फरमान जारी कर दिया गया है। सीएम शिवराज की मुश्किलें यहां पर ही खत्म नहीं हुई। किसी तरह मच्छरों से छुटकारा मिला, लेकिन उसके बाद सुबह चार बजे पानी की टंकी ओवरफ्लो हो गई, जिसकी आवाज से सीएम शिवराज की नींद खुल गई। इतना ही नहीं, मोटर बंद करवाने के लिए भी खुद सीएम को ही उठना पड़ा और जहां सीएम ने देखा कि मोटर बंद करने का सिस्टम भी सरकारी सिस्टम की तरह भगवान भरोसे था। सर्किट हाउस में परेशानियों से भरी रात गुजारने के बाद सीएम शिवराज भोपाल के लिए सुबह रवाना हो गए। आपको बता दें कि सीएम शिवराज ने बस हादसे में जान गंवाने वालों के परिवारों से मुलाकात की, जिसके बाद वो रात में सीधी कलेक्टर ऑफिस में अफसरों के साथ उन्होंने बैठक भी की, जिसके बाद वे आराम करने के लिए सर्किट हाउस पहुंचे थे, जहां उन्हें आराम तो नहीं मिला, लेकिन प्रशासनिक अव्यवस्था की झांकी जरूर देखने को मिल गई। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, साथ ही MPTak के यूट्यूब पेज को सब्सक्राइब करें।